भारत एकमात्र ऐसा देश है पूरी दुनिया में यहाँ के लोग खाने पीने को लेकर बहुत ज़्यादा ही शौकीन है। खासकर यहाँ के लोगों को जलेबी खाना बेहद ही पसंद है और यह हमारे राष्ट्र मिठाई भी माना जाता है। जी हाँ, जलेबी और रबड़ी के कॉम्बिनेशन कई महंगे महंगे मिठाइयों को स्वाद को भी पीछे छोड़ देते हैं। हमने अक्सर अपने आसपास के लोगों को जलेबी रबड़ी एक साथ खाते हुए देखा है। हालांकि कुछ लोग यह की भी सलाह देते हैं कि माइग्रेन तथा सिर दर्द से पीड़ित लोगों के लिए भी सुबह उठकर खाली पेट में जलेबी रबड़ी खाना बेहद ही असरदायक साबित होता है। जी हाँ, आज इस खबर के जरिए हम आपको बताएंगे कि क्या वाकई में रबड़ी और जलेबी इन बीमारियों से निजात दिलाता है या नहीं।
मैम आपका पूरा नाम?
उन्नति द्विवेदी।
मैम जैसे कि यहाँ पे बहुत फेमस है रबड़ी जलेबी, मैम आप कब से खा रही हैं?
अ, मैं यहाँ पे 2018 से आ रही हूँ रेगुलर। मुझे स्पेशली यहाँ की मावा अ, और अच्छा बनाते हैं ये लोग। सो मुझे बहुत पसंद है।
मैम आप कहाँ से खाने आती हैं?
मैं एक्चुअली रहती हूँ लाल घाटी पे हूँ, जो यहाँ से तीन किलोमीटर दूर है। तो मैं वहाँ से स्पेशल लगते हैं मुझे, तो इतनी दूर से मैं यहाँ आती हूँ खाने।
नमस्कार, अ, मैं डॉक्टर दीपक रघुवंशी, पंडित खुशीलाल शर्मा आयुर्वेदिक महाविद्यालय में एमडी स्कॉलर हूँ। एक और अ, हमारे जो पूर्वज हैं या हमारे जो रूरल एरिया है वहाँ पर एक कहावत चलती है कि अर्धाभेदक या माइग्रेन हुआ है तो आप दूध और जलेबी या रबड़ी और जलेबी खाइएगा। और रबड़ी जलेबी खाने पर बहुत बार जो है मैनी मैक्सिमम केसेस में हमको जो है देखने को मिलता है पेशेंट के सिम्टम्स कम हो गए, दर्द कम हो गया। उसका एक जो रीज़न है, चरक ने कहा है चतु स्नेहो उत्तम मात्रा। तो कहीं ना कहीं केवल घृत पान करने से भी जो है माइग्रेन के दर्द में कम होता है। उसका सीधा सीधा रीज़न है कि जितने भी दर्द हैं वो वात से होते हैं और वात को समन करने वाला जो है स्नेह और मधुर रस होता है। और जलेबी मधुर रस है, हम लोग सभी जानते हैं कि मीठी होती है, और रबड़ी चूंकि उसमें दूध की बनी हुई है तो उसमें स्नेह की मात्रा भी बहुत अच्छी होती है। और स्नेह और मधुर रस दोनों मिलकर वात का समन बहुत अच्छा करते हैं, इसलिए हमें अर्धाभेदक के कुछ लक्षणों में जो है आराम मिलता है।